हिंदी के प्यारे विद्यार्थी ध्यान दें, आज की इस वीडियो में आपको भक्ति काल बताने वाला हूँ, जो कि हिंदी साहित्य का प्रमुख दूसरा काल है। पहला मैंने आदिकाल था, जो कि पूरी डिटेल में बताती कि आदिकाल किसे कहा जाता है, आदिकाल की प्रमुख विशेषता है, आदिकाल के प्रमुख कवियों के नाम। ये हमारा दूसरा है भक्ति काल, जो कि सन तेरह सौ अट्ठारह से तेरह सौ सॉरी सोलह सौ तैंतालीस तक चल रहा है। क्लियर है? तो भक्ति काल की पूरी डिटेल जाने की भक्ति काल किसे कहते हैं, फिर अगली वीडियो में आपको भक्ति काल की विशेषता, भक्तिकाल के कवियों के नाम, फिर हम दूसरे काल जो कि आपका वीरगाथा काल, क्लियर, ऐसे कालों पर आने वाले हैं। तो देखिएगा पहला भक्ति काल जो कि यहाँ पर प्रश्न लिखा हुआ है, भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्गयुग भी कहा जाता है। मतलब जो भक्ति काल है, भक्ति मतलब आप शब्द से समझ सकते हो, भक्ति है मतलब स्वर्ग जाना भैया, जो अच्छी भक्ति करेगा स्वर्ग जाएगा, पहले से पता है। तो इसलिए इसे क्या कर दिया गया, स्वर्ग युग नाम दे दिया गया। तो आगे समझ में एक दो लाइन कंप्लीट हो गई यहाँ पर बात ही बात में क्या है, भक्ति काल को हिंदी साहित्य का क्या कहा जाता है, स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि इस काल में हमें बहुत अच्छे अच्छे ग्रंथ मिले हैं, जैसे रामचरितमानस है ना, महाभारत ऐसे, और जैसे जानकी मंगल, ऐसे बहुत सारे यहाँ पर जो ग्रंथ है उससे हम जुड़े और उनसे बहुत सारी हमने जानकारी प्राप्त की। इसलिए इस युग को क्या क्या कर दिया गया, स्वर्ग युग। एक नंबर में पूछ सकते हैं कि भक्ति काल का एक और नाम क्या है, तो आपको वहां पर लिख देना स्वर्ण युग, है ना। यहाँ तक आ गया सभी बच्चों को समझ में। एक बार और डिटेल बता देता है कि भक्ति काल को हिंदी साहित्य का क्या कहा जाता है, स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि इस काल में हमें अच्छे अच्छे ग्रंथ के बारे में जानकारी मिली है, जैसे रामचरितमानस, जानकी मंगल, मैंने एक उदाहरण लिख दिया है ना। आगे इसे पूर्व मध्यकाल के नाम से भी जाना जाता है। मतलब पूर्व मध्यकाल मतलब पहले का जो काल है ना, मैंने बताया था किस प्रकार की हिंदी साहित्य ने चार भाग में विभाजित किया गया था। पहला आपका जो था कि वीरगाथा काल, दूसरा आपका था भक्ति काल, रीति काल तीसरा, और आधुनिक काल। तो पहले हमने आधुनिक काल देख लिया, सॉरी आदिकाल, ये हमारा भक्ति काल है, क्लियर है, यहाँ तक कर लिया। और इसे पूर्व में क्या कहा जाता है, मध्यकाल के नाम से जाना जाता है। उसका काल संवाद, जो काल संवाद है तेरह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ तक का काल में विभाजित किया गया है। मतलब सन में आपसे पूछे तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है कितना, तेरह सौ अट्ठारह ईस्वी से सोलह सौ तैंतालीस तक। और यदि आपको संवाद में पूछे, यहाँ पर ध्यान रखना, यदि संवाद में पूछे तो तेरह सौ पिचहत्तर संवाद से सत्रह सौ तक कौन सा काल चला था आपका, भक्ति काल चला था, एक नंबर के लिए, क्लियर है। और रामचरित्र शुल्क ने किया हुआ था मध्यकाल का पूर्ण निर्माण, क्लियर है। तो यहाँ तक समझ में आ गया। नहीं करना, यदि प्रश्न आपने सही से पढ़ा होगा तो आप आराम से प्रश्न में से ही आपके विकल्प आएंगे, आराम से लगा सकोगे। तो अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। की प्रमुख विशेषता बताने वाला हूँ, जो कि दो नंबर या तीन से पाँच नंबर में भी आपका प्रश्न पूछा जा सकता है, कोई भरोसा नहीं, क्लियर। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। भक्ति काल की परिभाषा मैंने अगली वीडियो में डाल दिया, अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा, उसको नहीं देखा चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, है ना।
ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपकी चैनल पर डल रही है। यदि वास्तव में आपको क्लास टेंथ में परसेंट बनानी है तो जो यहाँ पर मैं तैयारी करा रहा हूँ 2025 के हिसाब से, उसको आप जरूर कर लीजिएगा, है ना। तो भक्ति काल की विशेषता देखिएगा, साकार तथा निराकार ब्रह्म की उपासना। मतलब जो भक्ति काल है, देखो भक्ति काल में ही छुपा हुआ क्या है, एक तो साकार तथा निराकार, मतलब आपको अच्छे मन से यहाँ पर भक्ति की है तो क्या है, साकार तथा निराकार ब्रह्म की उपासना इस काल में मिली है। दूसरा देखेंगे रहस्यवादी कविता का प्रारंभ, मतलब आपने भक्ति काल में से बहुत सारे ग्रंथ पढ़े थे हमने, मैंने बताया था, यदि परिभाषा देखी होगी तो आपको समझ में आएगा, है ना। रहस्यवादी कविता का प्रारंभ मतलब बहुत सारे अधिक रहस्य छुपे हुए थे, उसका इस काल में उजागर हुआ है। तो यहाँ पर रहस्यवादी कविता का प्रारंभ इसी काल से हुआ है। तीसरा है समस्त काव्य शैली का प्रयोग, मतलब समस्त शैली वर्णनात्मक है, भावनात्मक है, विचारणात्मक है, क्लियर। ये जो शैली है इनका भी समस्त काव्य शैली का प्रयोग भक्तिकाल में हुआ है। तीन हो गया। चौथा देखोगे लोक कल्याण का मार्ग प्रस्ताव करना, आपने रामचरितमानस देखी होगी या महाभारत, ऐसी चीजें इस ग्रंथ में पढ़ी जिससे क्या होगा, लोक कल्याण का मार्ग, यदि सही रास्ते पर चलोगे तो कल्याण होगा, यदि अनर्थ रास्ते पर चलोगे तो अनर्थ हो जाएगा, गलत रास्ते पर चलोगे तो अनर्थ होना निश्चय है। क्लियर। तो लोक कल्याण का मार्ग प्रदर्शित करना भी भक्तिकाल के अंतर्गत आता है। देखो समझाने के तरीका थोड़ा सा हमारा अकल है, क्लियर है। आपको बात ही बात में हम इस तरह समझा देंगे, किताबी तौर पर डिटेल में आपको समझ में आ जाएगा, है ना। ऐसे आप रटोगे तो याद नहीं होगा। देखो फिर बोल रहा हूँ, समझ समझ कर जो विद्यार्थी अच्छे से करेगा वो परीक्षा तक आपको याद रहेगा। अब भी जस्ट पाँच मिनट आपको याद रह जाएगा, फटाफट रटोगे फिर बाद में आपको याद नहीं रहेगा। इसलिए समझ समझ कर करिएगा, प्रयोग द्वारा समझ कर आंसर आपको मैं बताऊंगा, आप तो बस डिटेल में समझने की कोशिश करेगा, है ना। आध्यात्मिकता तथा सदाचार की प्रेरणा, मतलब आध्यात्मिकता और सदाचार ही इसमें क्या रहेगा, आपकी प्रेरणा इससे मिलती रहेगी इस काल में, क्लियर। तो ये हमारी भक्ति काल की प्रमुख विशेषता थी। छोटा सा प्रश्न मैंने कहा ना, टुकड़ों टुकड़ों में आपको पूरी व्याकरण समझा दी जाएगी। एक बार पूरा देख लेंगे, अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लेना। फिर साकार तथा निराकार ब्रह्म की उपासना, रहस्यवादी कविता का प्रारंभ, समस्त काव्य शैली का प्रयोग तथा क्या है, लोक कल्याण का मार्ग का प्रस्ताव करना, और लास्ट बचा हुआ आध्यात्मिकता तथा सदाचार की प्रेरणा। अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो मिलते हैं इसके अगले वीडियो में। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि वास्तव में क्लास टेंथ में अच्छे से परसेंट बनानी है तो अदर सब्जेक्ट के यहाँ पर वीडियो डल रहे हैं, नहीं देखे तो चैनल पर जाकर जरूर देखिएगा।